जय हिंद। देखो क्वेश्चन है आपका इनमें सी बट्टा एल अनुपात है चौबीस बट्टा सत्ताईस, समानुपात है ई बट्टा एन, जो आपके रीजनिंग का क्वेश्चन है जिसका आंसर यहाँ पे निकालना है कि क्या बनेगा। ठीक, तो इनको जब आप सॉल्व करोगे तो ध्यान दो, सी बट्टा एल, सी का मान आपका कितना होता है तीन, एल है बारह, इनका आंसर दिया हुआ है चौबीस बट्टा सत्ताईस। यहाँ देखिए, यहाँ नौ का गुना किया गया, तीन नवा सत्ताईस, यहाँ बारह है, तीन से एक घटाओ तो हो जाएगा दो, और बारह दूना चौबीस, यानी तीन गुने नौ आपको मिला सत्ताईस, और यहाँ से बारह गुने दो आपको मिला चौबीस। वही प्रॉपर्टी यहाँ यूज कीजिए ई बट्टा एन के लिए, तो ई के लिए तो होता है पाँच और एन के लिए होता है चौदह। ठीक है, तो यहाँ पाँच, पाँच से एक कम कीजिएगा तो मिलता है चार, चौदह में चार का गुना कीजिएगा तो चौदह चौका छप्पन, और नौ में पाँच का गुना कीजिएगा तो नौ पचे पैंतालीस, यानी छप्पन बट्टा पैंतालीस आपका आंसर होगा जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग, और ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर को ऐड कीजिए। धन्यवाद।